हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम class 4 EVS के pt2 का sample paper सॉल्व करेंगे। आपके पेपर का सबसे पहला पार्ट है ऑब्जर्वेशन एंड रिपोर्टिंग, 10 मार्क्स का है। इसमें आपसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है, observe the pictures, write their names, write one और two sentences about them. अब आपसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है, name this farming tool, it is used. अब आपके सामने ये फार्मिंग टूल दे रखा है, इसको आपको नाम बताना है और ये बताना है कि ये किस काम आता है। तो इस टूल का नाम है खूंटी और इसका काम है to dig and loosen the soil before sowing. ये मिट्टी को खोदने के लिए काम आता है। मिट्टी में हम बीज डालते हैं, लेकिन बीज डालने से पहले मिट्टी को खोदा जाता है, उसको ढीला किया जाता है ताकि उसके अंदर बीज डाल सकें। अगला क्वेश्चन है, नेम द बर्ड। अब आपके सामने बताने की जो बर्ड है इसका नाम क्या है और इसकी जो बीक है इसका क्या फंक्शन है। तो इसका आंसर होगा, ये जो बर्ड है इसका नाम है ईगल और ईगल की जो बीक है वो काम आती है to tear and eat meat. Meat को फाड़ने के लिए और खाने के लिए इसकी ये बीक काम आती है। अगला क्वेश्चन है, it is the nest of a dash. अब आपके सामने पिक्चर में जो नेस्ट दे रखा है, आपसे पूछा जा रहा है कि किस बर्ड का है, तो इसका आंसर होगा ये सन बर्ड का नेस्ट है। It hang from the branch of a small tree और अ बुश। और ये जो नेस्ट होता है वो स्मॉल ट्री की ब्रांचेस और झाड़ियों पे लटका हुआ होता है। अगला क्वेश्चन है, Bihu is the dash festival of dash state. अब आपसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि बिहू किस टाइप का फेस्टिवल है और किस स्टेट में सेलिब्रेट किया जाता है। तो इसका आंसर होगा Bihu is the harvest festival. Harvest का मतलब होता है कि जब हमारी फसलें पक के तैयार हो जाती है, खेतों में उनकी जब कटाई होती है, तो उस खुशी में जो फेस्टिवल मनाया जाता है उसको कहा जाता है हार्वेस्ट फेस्टिवल। और ये बिहू असम स्टेट में सेलिब्रेट किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, boating and dash are dash sports. अब आपको बताना है कि बोटिंग एंड, अब आप पिक्चर में देख के बताइए कि ये क्या हो रहा है, तो इसका आंसर होगा boating and swimming are water sports. दोनों ही पानी में खेलने वाले गेम हैं। अगला क्वेश्चन है, find who I am, I taste bitter. अब आपको पिक्चर देख के बताना है कि ये क्या है और इसका टेस्ट कड़वा होता है। तो ये क्या है, बिटर गॉर्ड है। और इसकी जो स्किन होती है वो कैसी होती है, रफ होती है या फिर सॉफ्ट होती है। तो इसका आंसर होगा जो बिटर गॉर्ड होता है इसकी स्किन रफ होती है। अगला क्वेश्चन है, given here is a list of vegetables and fruits, which of these will spoil earlier and which will stay for some days. तो आपके सामने यहाँ पर वेजिटेबल एंड फ्रूट्स की लिस्ट दे रखी है, जैसे कि spinach, potato, banana, pineapple, grapes, ginger. अब इनमें से आपको बताना है कि कौन सी वेजिटेबल और फ्रूट जल्दी खराब हो जाते हैं और कौन से वेजिटेबल एंड फ्रूट्स कुछ दिन तक चलते हैं। तो आपके सामने दो कॉलम दे रखे हैं, यहाँ पर आपको लिखना है fruit and vegetable that spoil quickly, जो कि जल्दी खराब हो जाते हैं, और यहाँ पर आपको लिखना है उन फ्रूट्स एंड वेजिटेबल के नाम जो कि कुछ दिन तक चलते हैं, जल्दी खराब नहीं होते। तो हम लिखेंगे यहाँ पे, यहाँ पे हम लिखेंगे स्पिनच, ग्रेप्स, बनाना, और जो जल्दी खराब नहीं होते उनमें हम लिखेंगे पोटैटो, पाइनएप्पल और जिंजर। अगला क्वेश्चन है, write the name of four sources of water around you. अब आपसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि आपके आसपास पानी के चार सोर्सेस लिखने जहां से आपको पानी अवेलेबल होता है। तो इसका आंसर होगा हमको पानी अवेलेबल होता है वाटर टैंक से, रिवर से, पॉन्ड से और ट्यूबवेल से। आपके पेपर का अगला पार्ट है आइडेंटिफिकेशन एंड क्लासिफिकेशन, ये 10 मार्क्स का है।
अब आपसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है write names of national bird of India. अब आपको यहाँ पर इंडिया की नेशनल बर्ड का नाम लिखना है, तो उसका आंसर होगा पिकॉक। अगला क्वेश्चन है a bird that can not fly, ऐसी बर्ड का नाम लिखना है जो कि उड़ नहीं सकती, तो इसका आंसर होगा ऑस्ट्रिच। और आपके सामने फोटो में ऑस्ट्रिच दे रखा है, ये बर्ड है लेकिन ये उड़ नहीं सकती। अगला क्वेश्चन है व्हाट इज़ अ लंगर। अब आपको बताना है कि लंगर का मतलब क्या होता है, और लंगर वर्ड आपने डेफिनेटली कभी ना कभी सुना होगा गुरुद्वारे के अंदर, तो इसका आंसर होगा the cooking and eating together in a gurdwara is called langar. गुरुद्वारे के अंदर सब मिलके साथ में खाना बनाते हैं और उसी खाने को जब सब साथ में खाते हैं उसे कहा जाता है लंगर। अगला क्वेश्चन है classify the following into seedless vegetables and vegetable with seeds. अब आपके सामने यहाँ पर कुछ वेजिटेबल दे रखी है, इनमें से आपको बताना है कि कौन सी सीडलेस है, मतलब कि उनमें बीज नहीं होते हैं, और कौन सी वेजिटेबल है जिसके अंदर सीड्स होते हैं। आपके सामने वेजिटेबल्स हैं cabbage, cucumber, carrot, ladies finger, capsicum and potato. अब आपके सामने दो कॉलम दे रखे हैं, आपको बताना है कि कौन सी सीडलेस वेजिटेबल है और कौन सी वेजिटेबल जिसके अंदर सीड्स होते हैं। तो इसमें हम लिखेंगे सीडलेस वेजिटेबल्स होती हैं कैबेज, कैरेट एंड पोटैटो, और ऐसी वेजिटेबल जिसके अंदर सीड्स होते हैं वो होंगी ladies finger, capsicum and cucumber. अगला क्वेश्चन है what is O R S, what are its ingredients. आपसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि ओ आर एस क्या होता है और इसको बनाने के लिए किन चीज़ों की हमको ज़रूरत होती है। तो देखिए बच्चों, सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि ओ आर एस का फुल फॉर्म क्या होता है, क्योंकि exam में आपसे सीधे ओ आर एस का फुल फॉर्म भी पूछ सकते हैं। तो ओ आर एस का फुल फॉर्म होता है ओरल रिहाइड्रेशन सॉल्यूशन। अब आपसे पूछा गया कि ओ आर एस क्या होता है, तो O R S is a liquid which is use to treat dehydration caused by diarrhoea. देखिए, डायरिया की वजह से हमारी बॉडी में पानी की बहुत ज़्यादा कमी हो जाती है, उस पानी की कमी को पूरा करने के लिए हम ओ आर एस को लेते हैं। आगे क्वेश्चन में आपसे ये पूछा गया था कि किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है हमको ओ आर एस को बनाने के लिए, तो हमें चाहिए शुगर, सॉल्ट एंड वाटर। इन तीन चीज़ों को काम में लेके हम घर पे भी ओ आर एस को बना सकते हैं। अगला क्वेश्चन है draw a plant and label the part. अब आपको यहाँ पे प्लांट को ड्रॉ करना है और उसके पार्ट्स को लेबल करना है। तो आपके सामने ये प्लांट है, इसके पार्ट्स हो जाएंगे, ये फ्लावर है, ये लीफ है, ये इसके फ्रूट्स हैं, ये इसकी स्टेम है और ये इसके रूट हैं। तो इस तरीके से आप प्लांट को ड्रॉ कर सकते हैं और उसके पार्ट्स को लेबल कर सकते हैं। पेपर का अगला पार्ट आपका डिस्कवरी ऑफ फैक्ट, जो कि टेन मार्क्स का है। इसमें आपसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है dash bird lay eggs in crow's nest. अब आपसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि कौन सी बर्ड क्रो के नेस्ट में अपनी एग को देती है। इसका आंसर हो जाएगा cuckoo bird lay eggs in a crow nest. अगला क्वेश्चन है enemies of the birds are. अब आपको बताना है कि बर्ड्स के कौन-कौन से एनिमीज होते हैं जो कि बर्ड्स के घोंसले को या फिर बर्ड्स को नुकसान पहुंचाते हैं। तो इसका आंसर होगा ह्यूमन और एनिमल। जो इंसान होते हैं, जानवर होते हैं, वो बर्ड्स को और बर्ड्स के नेस्ट को बहुत नुकसान पहुंचा देते हैं।
अगला क्वेश्चन है write four occasions when you get a chance to eat together. Eat together का मतलब होता है साथ में खाना खाना। तो आपसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि ऐसे कोई चार ओकेजन का नाम लिखना है जिसमें आपको चांस मिलता है साथ में खाना खाने का। तो इसका आंसर होगा four occasions are as follows. Marriage function. देखिए सबसे पहला तो ओकेजन क्या है, मैरिज फंक्शन है, जैसे कि हमारे घर में शादी होती है या फिर हमारे रिलेटिव घर में शादी होती है तो हम साथ में खाना खाते हैं, बर्थडे पार्टी में साथ में खाना खाते हैं, फेस्टिवल्स होते हैं उसमें भी साथ में खाना खाते हैं, और स्कूल के अंदर भी जब लंच ब्रेक होता है उसमें भी हम अपने दोस्तों के साथ में खाना खाते हैं। तो ये ऐसे चार ओकेजन है जिसमें हमको चांस मिलता है साथ में खाने खाने का। अगला क्वेश्चन है गिव रीजन। अब आपको सामने यहाँ पे दो क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, इसके पीछे आपको रीजन बताना है। पहला क्वेश्चन है Nandita has to bring her mother to Mumbai why. Nandita अपनी मम्मी को मुंबई क्यों लेके आई? तो इसका आंसर होगा Nandita had to bring her mother to Mumbai for treatment. Nandita की मम्मी बीमार थी तो अपनी मम्मी की ट्रीटमेंट कराने के लिए वो अपनी मम्मी को मुंबई लेके आई। अगला क्वेश्चन है why do birds make their nest. अब आपसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि बर्ड्स नेस्ट क्यों बनाती हैं। इसका आंसर होगा birds make their nest to lay their eggs in them and take care of their young ones. तो देखिए बर्ड्स इसलिए घोंसला बनाती है ताकि उसके अंदर वो एग दे सके और अपने बच्चों का उसके अंदर वो ध्यान रख सके। अगला क्वेश्चन है match the harvest festivals of India and locate them on map of India. तो देखिए एक तरफ आपको यहाँ पे कॉलम में स्टेट दे रखा है और दूसरी तरफ हार्वेस्ट फेस्टिवल दे रखा है, इनको आपको यहाँ पर मैच करना है और उसके बाद में इंडिया के मैप पे लोकेट करना है। तो गुजरात के हार्वेस्ट फेस्टिवल को क्या कहा जाता है? तो इसका आंसर होगा मकर संक्रांति। केरला के हार्वेस्ट फेस्टिवल को ओणम कहा जाता है, तमिलनाडु के हार्वेस्ट फेस्टिवल को पोंगल कहा जाता है और पंजाब के हार्वेस्ट फेस्टिवल को लोहरी कहा जाता है। अब इनको आपको इंडिया के मैप पे लोकेट करना है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं गुजरात की। तो गुजरात की लोकेशन यहाँ पर है, केरला की लोकेशन यहाँ पर है, तमिलनाडु की लोकेशन यहाँ पर है और पंजाब की लोकेशन यहाँ पर है। तो इस तरीके से आपसे मैप का क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है। तो देखिए बच्चों, आज की वीडियो में हमने आपके sample paper को सॉल्व किया। I hope ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा, exam के लिए हेल्पफुल होगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करना है और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.